एंशिएंट हिस्ट्री में आज अपने को देखना है Gupta Empire को, pushyabhuti dynasty, Pala empire और फिर जो अपने सदर्न किंगडम होते हैं वो, इतना पार्ट अपने को कवर करना है एंशिएंट हिस्ट्री में। सबसे पहले बात कर लेते हैं Gupta Empire की। और बहुत बड़ा एम्पायर माना जाता है, बहुत खास भी माना जाता है, क्योंकि बहुत सारे इनकी अचीवमेंट्स या फिर कह सकते हैं चीज़ें थी जो कि आज भी चीज़ों को इंस्पायर करती हैं। जैसे कि जो अपना रुपया चलता है, तो वो जो नाम पड़ा है रुपया, वो इनके टाइम से पड़ा था, अभी उसको देखेंगे बाद में। तो पहले अगर इसके फाउंडर की बात करें तो Gupta Empire के जो फाउंडर थे वो थे श्री गुप्ता। इन्होंने इस Gupta Empire को शुरू किया था। उसके बाद इनके बेटे थे वो थे घटोत्कच। तो कई बार क्या हो रहा है कि सवालों में जब प्रीवियस ईयर के सॉल्व करोगे तो वहां पे नाम लिखा हुआ कई जगह दिख, दिखता है घटोत्कच, तो पता नहीं चलता कौन सा घटोत्कच कहाँ है घटोत्कच। तो वो जो घटोत्कच है उनका Gupta Empire से लेना देना है, इसके फाउंडर के वो बेटे थे। अब इसके जो इंपॉर्टेंट राजा हैं, जो अपने Gupta Empire के अंदर के जो इंपॉर्टेंट राजा हैं और उनके जो खास अचीवमेंट्स हैं, इन पर प्रीवियस ईयर में सवाल अपने को दिखते रहते हैं, तो वो अपने को पढ़ना है। सबसे पहले नाम आता है अपना चंद्रगुप्त वन का, है ना, ये चंद्रगुप्त वन टू थ्री इस तरह से चलेगा। अब ये वाले चंद्रगुप्त और जो चंद्रगुप्त मौर्य थे ये लोग अलग अलग हो गए, फर्स्ट नेम सेम हो गया चंद्रगुप्त, लेकिन अलग अलग पर्सनालिटी। अब देखोगे यहाँ पे चंद्रगुप्त वन आ रहा है, फिर टू भी आएगा, तो कंफ्यूज नहीं होना, एक ही नाम के दो तीन अलग अलग टाइम पीरियड में लोग थे। अब ये पहले ऐसे गुप्ता रूलर थे जिनको महाराजा धीराजा का टाइटल था। तो पहले के जो भी राजा थे उनको टाइटल लेने का बहुत शौक था, किसी को विक्रमादित्य का टाइटल चाहिए, किसी को महाराजा धीराजा का टाइटल चाहिए, ऐसे सब टाइटल की लड़ाइयाँ उसमें चला करती थी। तो इनको जो है महाराजा महाराजा धीराज के नाम से जाना जाना पसंद था। फिर इनकी जो अथॉरिटी थी, अब जैसे इस, इसके पहले जो अपना मौर्यन एम्पायर था, बहुत लंबा चौड़ा एम्पायर था, उसके बिखरने के बाद अलग अलग छोटे छोटे एम्पायर्स या डायनेस्टीज अपनी शुरू हुई थी। तो इनकी भी पहुंच काफ़ी थी, मौर्यन जितनी तो नहीं थी, लेकिन फिर भी नॉर्थ जो नॉर्थ इंडिया था उसमें इनकी अच्छी खासी कमांड थी। तो मगध हो, प्रयाग हो, इस तरह के जो आसपास के पूरे अपने नॉर्दर्न रीजन थे वहाँ इनका पूरा फैला हुआ था, पूरा इनका राजपाट था। और पाटलिपुत्र जो था वो इनको दहेज में मिला था। तो इन्होंने शादी करी थी उस समय के जो लिच्छावी किंगडम थे वहाँ की जो राजकुमारी थी, अमर नाम बता सकते हो किससे था अगर याद हो तो? I think जहां तक मुझे याद है कुमार देवी करके नाम था उनका। तो कुमार देवी से शादी करी थी चंद्रगुप्त वन ने, फर्स्ट ने, और पाटलिपुत्र जो है वो उनको दहेज में मिल गया था। तो इनका इतने अचीवमेंट है जो अपने लिए इंपॉर्टेंट है। फिर आते हैं समुद्रगुप्त। अब यहाँ से थोड़ा सा Gupta Empire का प्रचार प्रसार शुरू होता है ना, फैलना शुरू करता है और इनके अचीवमेंट्स बढ़ने लगते हैं। तो समुद्रगुप्त की बात करें तो इनको कहा जाता है नेपोलियन ऑफ इंडिया।
तो इनको नेपोलियन ऑफ इंडिया कहने का तात्पर्य ये होता है कि नेपोलियन जो था उसको भी पूरा वर्ल्ड कॉन्कर करना था, उसको सब जीत लेना था। तो वैसे ही कुछ जो है समुद्रगुप्त का भी अपने विचार थे कि वो बहुत सारा एरिया अपने किंगडम में मिला ले, मिला लेना चाहता था। तो बहुत सारे उसने एक्सपेडिशंस करे दूसरे आसपास के जो राज्य हैं या फिर ब-, जितने भी आसपास के रीजन थे उनको कॉन्कर करने की पूरी कोशिश करी। तो बहुत सारे कॉन्क्वेस्ट इसने किए थे, इसलिए इसे नेपोलियन ऑफ इंडिया कहते हैं। ये छोटे-छोटे टाइटल्स हैं जो कि अपने प्रीवियस ईयर में पूछ लेते हैं कि किसे नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है, बस ऐसा सवाल अपने पास लिखा हुआ आ जाएगा तो अपने को याद आना चाहिए कि समुद्रगुप्त। फिर इलाहाबाद जो पिलर इंस्क्रिप्शन है वो इन्होंने, अ, किसने, अ, वो इनके, अ, कह सकते हैं कि जो भी इस तरह के इंस्क्रिप्शंस होते थे वो क्यों इस तरह के खड़े किए जाते थे, लगाए जाते थे उस समय के लिए, कह सकते हैं कि एडवर्टाइजमेंट के लिए ना, राजा अपना प्रचार प्रसार कराना चाहता था, तो इसलिए वो लोग अपने जो उनकी कोर्ट होती थी, जो सभा होती थी, उसमें बहुत सारे, अ, आर्टिस्टिक लोगों को रखते थे, पोएट्स को लगते रखते थे, तो वो लोग कई सारी कंपोजिशंस बनाते थे इनके लिए। तो इनके जो इम्पोर्टेंट कोर्ट पोएट हैं वो थे हरिसेना। तो हरिसेना लिंक है समुद्रगुप्त से, ये इनके कोर्ट पोएट थे और उन्होंने ही इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन बनाया था इनके बड़ाई करने के लिए। और ये भी अगेन इसी तरह के कुछ ना कुछ टाइटल लेते, लेते रहते थे, कविराज और ये सब कुछ। तो टाइटल्स यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे नेपोलियन ऑफ इंडिया ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। इनका कोर्ट पोएट कौन था, हरिसेन, वो अपने को पता होना चाहिए। इलाहाबाद का जो इंस्क्रिप्शन है, पिलर इंस्क्रिप्शन है, वो किसके लिए, किसके नाम पर था, तो समुद्रगुप्त के लिए, उनके प्रचार प्रसार के लिए बनाया गया था। ये छोटी-छोटी चीजें हैं जिस पर सवाल अभी आपको आगे भी दिखेंगे, तो ये सारे प्रीवियस ईयर के मैं आपको दिखाऊंगा। नेक्स्ट आते हैं चंद्रगुप्त टू। तो पहले श्रीगुप्त, फिर घटोत्कच, फिर चंद्रगुप्त वन, फिर समुद्रगुप्त, फिर चंद्रगुप्त टू। अब, अ, यहाँ की अगर बात करें तो मेहरौली इंस्क्रिप्शन है जो कि आयरन पिलर है कुतुब मीनार के पास, बहुत फेमस है ना, ऐसा आयरन पिलर माना जाता है जिसमें अभी तक जो है जंग नहीं लगी अभी तक, तो खास चीज़ थी। तो वो जो है वो उसको मेहरौली इंस्क्रिप्शन कहते हैं, वो इनसे रिलेटेड है चंद्रगुप्त टू से। इन्हीं के कोर्ट में नवरत्न होते थे, ये बहुत फेमस चीज़ है। तो ये मैं एक आपको होमवर्क दे रहा हूँ छोटा सा कि वो नवरत्न कौन-कौन थे और उनका छोटा-छोटा अचीवमेंट, कौन किस फील्ड से जुड़ा हुआ था, कि कोई उसमें पोएट था या फिर कोई उसमें एस्ट्रोलॉजर था, इस इस तरह की जो भी चीज़ें हैं वो अपने को देखना है। तो नवरत्न थे चंद्रगुप्त टू के कोर्ट में। फाहिन बहुत इंपॉर्टेंट, जो चाइनीज पिलग्रिम थे वो इनके टाइम पर आए थे। तो फाहिन आए थे चंद्रगुप्त टू के टाइम पे। इसके पहले कौन आए थे ट्रेवलर जो अपने थे, मेगस्थनीज। किसके टाइम पर? अमर।
हाँ, वो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पर आए थे और फाहिन आए थे चंद्रगुप्त टू, ये गुप्ता वाले चंद्रगुप्त हैं। फिर इन्होंने जो साका उस समय के जो क्लेन होते थे उनको हराया था, नाम था रुद्रम रुद्र सिम्हा थ्री। उस समय साका वाका ये सब की लड़ाई हो रही थी, आगे देखेंगे हुंस भी इसमें आगे कूद पड़े थे, तो बहुत सारी चीज़ें थी। तो कॉन्क्वेस्ट चलता रहता था, ये इसका राजपाट हड़प रहा है, वो उसको कॉन्कर कर रहा है, इसको मार दिया, शादी करके अपना रीजन बढ़ाना, बहुत सारे उस समय ये सब चलते थे। तो he was the first Gupta ruler to issue the silver coins. अगर गोल्ड कॉइन्स की बात करें तो इंडिया में सबसे पहले गोल्ड कॉइन्स किन्होंने लाए थे? इंडो ग्रीक ने लाए थे, करेक्ट। और सिल्वर कॉइन्स अपने यहाँ पे ला रहे हैं Gupta Empire में। फिर Gupta age is called the golden age, इसी को गोल्डन एज कहा जाता है गुप्ता एज को, क्योंकि उसमें आर्टिस्टिक हो या फिर लिटरेचर से रिलेटेड चीज़ों चीज़ें हो, बहुत सारी चीज़ें इसमें अच्छी हुई थी, अच्छी मानी जाती है। ये बात हुई अपनी चंद्रगुप्त टू की। तो पहला तो अपना मेहरौली इंस्क्रिप्शन जो आयरन पिलर है कुतुब मीनार के पास, वो फिर नवरत्न जो थे वो इनके कोर्ट में होते थे। फाहीन चाइनीज ट्रेवलर पिलग्रिम जो थे वो इनके ड्यूरेशन में आए थे और सिल्वर कॉइन्स इन्होंने इशू किए थे। फिर आते हैं अगले जो इस डायनेस्टी के या फिर इस एम्पायर के, वो है कुमार गुप्त। तो कुमार गुप्त वन जो हैं वो कार्तिकेय भगवान के को मानते थे, उनको पूजते थे और इनका जो एक बड़ा अचीवमेंट है वो है नालंदा महावीरा विश्वविद्यालय का। ये इसकी स्थापना या इसको बनाने का काम इन्होंने शुरू किया था। तो शुरुआत नालंदा यूनिवर्सिटी की गुप्ता पीरियड से हुई थी। किसने करी थी, किस गुप्त गुप्ता रूलर ने की थी? कुमार गुप्त वन ने। तो उसका फाउंडेशन रखा था कुमार गुप्त वन ने। उसके बाद और भी आगे आएंगे, जैसे पा, जो पाला डायनेस्टी है उन्होंने फिर और इसको आगे बढ़ाया था, नालंदा यूनिवर्सिटी में और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बनाई थी। तो पर स्टार्टिंग हुई थी कुमार गुप्त से, इसलिए ये व्यक्ति इंपॉर्टेंट हो जाता है जस्ट इस नालंदा महावीरा विश्वविद्यालय के कारण, क्योंकि बहुत फेमस चीज़ थी, आज भी है, लेकिन उस समय के लिए बहुत बड़ी बात हुआ करती थी। फिर जो अपने फेमस मैथमेटिशियन है आर्यभट्ट, जिन्होंने जीरो की खोज करी थी, पाई की वैल्यू निकाली थी, वो जो है लगभग इनके टाइम पीरियड के आसपास थे। तो गुप्ता पीरियड में के जो आर्यभट्ट थे वो कंटेम्प्ररी थे लगभग इन गुप्ता रूलर्स के। इन्हीं आर्यभट्ट ने की दो किताबें हैं जो इंपॉर्टेंट है, आर्यभट्टिया, ये तो इनके नाम से ही ये तो याद हो जाएगा, दूसरा सूर्य सिद्धांत। तो एस्ट्रोनॉमी में भी काफ़ी उन्होंने चीज़ें रखी थी कि पृथ्वी जो परछाई पड़ती है और दूसरा पृथ्वी जो है वो अपने धुरी पर घूमती है, वो सारी चीज़ें उस टाइम पे इन्होंने सजेस्ट करी थी, ऐसा कह सकते हैं। तो आर्यभट्ट इंपॉर्टेंट है, किसके टाइम पीरियड में थे वो अपने को इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पर्सपेक्टिव में। तो ये सारे डेटा, छोटे छोटे डेटा हैं अपने पूरी ये सारी हिस्ट्री में, जिनसे सवाल उठा उठा के बार बार पूछे जाते हैं, तो वो अपने को सारे पता होना चाहिए। अब हिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है कि इसमें हमेशा कुछ तो भी सवाल आ सकते हैं। वो पूछ ले कुमार गुप्त की वाइफ कौन थी, तो क्या पता। <laughs> तो अब ये सारी चीज़ें अपन नहीं प्रिपेयर कर सकते, पर वो सारी चीज़ें जो डेफिनेट जिनके बारे में पता है, है ना, उनके बारे में अच्छा खासा डेटा अपने पास है, पूछी जा चुकी है, तो उनको अपन टारगेट करेंगे कि यार ये कम से कम प्रिपेयर हो सकता है। आलतू फालतू सवाल छोड़ो, वो तो कोई नहीं कर पाएगा, पर जो चीज़ें हर कोई कर पाएगा ना, ये सारी चीज़ें वो हैं जो पढ़ के प्रिपेयर की जाती हैं, इनसे इनके सवाल पूछे जाएंगे तो डेफिनेट आंसर लोग दे रहे होंगे, तो अपने को भी देना है। फिर नेक्स्ट बात करें, इसी में आते हैं स्कंदगुप्त। अब स्कंदगुप्त के बारे में बात करें तो वो लास्ट रूलर थे इस गुप्ता डायनेस्टी के। इनके टाइम पर ही जो है वो हुन जो लोग थे वो लोग इन्वेशन उन्होंने शुरू कर दिया था इंडिया में। तो हुन जो थे वो अपने सेंट्रल एशिया रीजन के कहीं के थे, वो लगातार इन्वेजन करते जाते थे। तो इन्वेजन मतलब ऐसा नहीं होता था कि बस एक बार आए, लड़ाई झगड़ा किया चले गए, बैचेस में होता था कि पहले एक ग्रुप आया, फिर बाद में दूसरा ग्रुप आया, फिर ग्रुप आया, तो लगातार इन्वेजन होते जाते थे। उन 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 बार बार के इन्वेजन के कारण ही जो है Gupta Empire वीक पड़ने लगा ना, वो बिखरने लगा वो। आ, तो इन्वेजन होने लगा था यहाँ पे हुनास का या फिर हुन्स का, ट्राइबल नोमैडिक लोग थे। फिर आ, आ, जो स्कंदगुप्त का जो अचीवमेंट था कि बार बार इन्वेजन होने के बाद भी उन्होंने उसको अच्छे से रिपेल किया था। तो हुनास से वो इन इन, इन नोमैडिक पीपल से अच्छा खासा लड़े थे अपना राजपाट बचाने के लिए, और इसी जीत को सेलिब्रेट करने के लिए उन्होंने टाइटल ले लिया था विक्रमादित्य। अब ये विक्रमादित्य हमने पहले भी देखा था, है ना, वहाँ उज्जैन के राजा थे उस समय के विक्रमादित्य। तो ये सारे क्या है, खास टाइटल होते थे, हर राजा उस टाइटल को लेना चाहता था, तो वो अपने कोई भी प्रशस्ति लगा देता था और अपने आप टाइटल ले लेता था। इसी वजह से एक जैसे नाम के बहुत सारी चीजें यहाँ पे दिखेंगी कि यहाँ पर भी विक्रमादित्य दिख रहे हैं, पहले भी विक्रमादित्य दिख रहे थे। ये प्रॉब्लम थी क्योंकि ये क्या है, बेसिकली नाम ना होकर टाइटल है, तो टाइटल जो है वो राजा अपने लिए ले लेते थे, भाई उनको खास लगता था, अच्छा लगता था। ये बात हुई स्कंदगुप्त की। अब बात करते हैं pushyabhuti dynasty की। तो जो हुनास का जो अपना बार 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 अपना इन्वेजन होता रहा, उसकी वजह से Gupta Empire फाइनली स्प्लिट हो गया बहुत सारे हिस्सों में। और नेक्स्ट अब आए थे pushyabhuti dynasty. इसी pushyabhuti dynasty में जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है अपने लिए वो हो जाते हैं हर्षवर्धन। हाँ, कई जगह आपको हर्ष पीरियड, हर्ष पीरियड भी लिखा हुआ वहां पे मिलेगा, तो वो थे pushyabhuti dynasty के।
गुप्ता जो, गुप्ता रूल तो जो था वो अपने होमोनोलक्की इसको अपन करेंगे Huna, H U N A. Huna invasion था, वो लगातार होता जा रहा था, उसकी वजह से Gupta Empire वीक पड़ रहा था। इसकी वजह से छोटे छोटे किंगडम्स अपने आने लगे और थानेश्वर में जो है वो pushyabhuti dynasty की शुरुआत हुई थी। अब ये थानेश्वर जो है वो अपना महाराष्ट्र वाला थाने नहीं है, ये अपना कुरुक्षेत्र के पास आता है, समवेयर जो है अपने हरियाणा के आसपास, उस क्षेत्र के आसपास जो है उसका नाम था उस समय थानेश्वर। और इसके जो स्थापना करी थी, pushyabhuti dynasty की जो स्थापना करी थी वो थे प्रभाकर वर्धन, ये थे इसके संस्थापक या फिर इसके फाउंडर। तो ये नाम अपने लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि pushyabhuti dynasty के फाउंडर कौन थे, तो फाउंडर हो गए हमारे प्रभाकर वर्धन। फिर प्रभाकर, अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा छोटे में लिखा था, और अगर इसमें आप देखेंगे तो प्रभाकर वर्धन के बाद इनके बेटे थे राज्यवर्धन, फिर उनकी सिस्टर थी और वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें थी, उनके सिस्टर के हस्बैंड को मार दिया था, फिर उन्होंने प्रतिशोध लेने के लिए ये किया वो किया, सब कुछ था, पर वो पर्सनल लाइफ हो जाती है तो उसमें अपने को ज़्यादा नहीं पढ़ना है, अपने को इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स इनकी देखनी है कि क्या थी और हमें, हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है उसमें से। तो प्रभाकर वर्धन के बाद आए थे राज्यवर्धन, राज्यवर्धन की मौत होने के बाद असासिनेट कर दिया गया था उनको। फिर आए थे हर्षवर्धन। अब हर्षवर्धन से इंपॉर्टेंट चीजें शुरू हो जाती हैं। हर्षवर्धन ने कन्नौज को अपनी कैपिटल बनाया था, तो पहले कैपिटल थी थानेश्वर, उन्होंने शिफ्ट कर ली थी उसको कन्नौज में। और इन्हों, इनका भी जो किंगडम था काफ़ी फैला हुआ था उस समय के, बहुत जाने माने बहुत फेमस राजा थे, मतलब ऐसा कहा जाता था कि कोई इनको हरा नहीं पा रहा था, ऐसे मतलब बहुत वेलर था ऐसे ये सब कुछ। दूसरा भाना भट्ट, इनका भी कोर्ट पोएट, तो एक तो हमने हरिसेना देखा था, अब यहाँ पे है भाना भट्ट। भाना भट्ट इनके कोर्ट पोएट थे और भाना भट्ट की लिखी हुई किताबें भी इंपॉर्टेंट है, तो वो है हरीश चरित्र, है ना, हर्षवर्धन के ऊपर उन्होंने लिखी थी। फिर चाइनीज पिलग्रिम जो हुएन सैंग हैं, ये आए थे हर्षवर्धन के पीरियड में, तो अपने मेगस्थनीज हो गए, फाहिन हो गए और यहाँ पे ह्यून सैंग हो गए। ये, ये लोग कब आए थे, किसके टाइम पर आए थे, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये लगातार एज it is पूछा जाएगा कि ह्यून सेंग जो है वो किस राजा के टाइम पर या किस एम्पायर के टाइम पर आए थे। फिर उनको शिलादित्य के नाम से भी जाना जाता है, हर्षा, अगेन वही टाइटल वाली बात है कि किसी को विक्रमादित्य चाहिए, किसी को महाराजा धीराजा चाहिए, इनको शिलादित्य चाहिए था तो इन्होंने ये ले लिया। He was defeated in Deccan by Pulakeshin two. तो जो बहुत खास जो हार मानी जाती है हर्षवर्धन की वो थी पुलकेशिन टू से। ये चालुक्य किंगडम के थे, इनको अपन थोड़ा सा सदर्न जब एम्पायर पढ़ेंगे वहां पे अपने को ये मिलेंगे। तो बहुत सारे उन्होंने जीते थे, बहुत सारी वॉर कॉन्क्वेस्ट जीता था, लेकिन जो खास हार है वो है पुलकेशिन टू से। तो जो डेक्कन एरिया में वो अपना रीजन एक्सपांड करना चाहते थे वो नहीं कर पाए, उनको चेक किया था पुलकेशिन टू ने।
तो ये अपनी बात हुई यहाँ पे जो नॉर्दर्न किंगडम यहाँ पे अपने चल रहे थे। तो इसके बाद एक pala empire अपना इंपॉर्टेंट हो जाता है और pala empire को इंपॉर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि एक तो इसके फाउंडर पे सवाल आया हुआ है और दूसरा इनका अचीवमेंट क्या था नालंदा यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, दो चीज़ें। फिर यहाँ पे pala empire की बात करें तो वो बुद्धिस्ट डायनेस्टी थी, मतलब जो बुद्धिस्ट इनसे जो राजा वगैरह थे वो बुद्धिज्म को मानते थे। बंगाल के आसपास का इसका लगभग ओरिजिन था और इसके जो फाउंडर थे वो थे गोपाला वन। तो ये गोपाला वन अपने लिए इंपॉर्टेंट है कि पाला डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, गोपाला वन। ये एक डेटा अपने लिए इंपॉर्टेंट हो गया। फिर इस, इसी इसी एम्पायर के जो और दूसरे इंपॉर्टेंट राजा थे वो थे, एक थे धर्मपाल और दूसरे देवपाल। बस ये नाम अपने को पता होना चाहिए। प्लस, प्लस ये पाला आ रहा है तो यहाँ से एक तो आइडिया लग जाता है कि वो लोग इस एम्पायर के थे, काइंड ऑफ सरनेम जैसा वो उनका हो गया। धर्मपाल जो थे उन्होंने विक्रमशिला को, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी थी उसको, उसकी स्थापना करी थी और नालंदा यूनिवर्सिटी को इन्होंने रिवाइव किया था। मतलब और उसमें बहुत सारी चीज़ें जो बनानी थी वो बनाई थी, उसका आगे और डेवलपमेंट इन्होंने किया था। तो विक्रमशिला और यहाँ पे नालंदा को उन्होंने रिवाइव किया था। ये दो इंपॉर्टेंट काम हो गए pala empire में, किसके द्वारा, धर्मपाल के द्वारा। और नालंदा जो था वो इनके हाइट, इन, इनके टाइम पे बिल्कुल पीक पे था। इन्होंने उसको बहुत सपोर्ट किया आगे बढ़ाने में। उसकी स्था-, स्थापना तो Gupta Empire में हो गई थी, इनके एम्पायर में उसको और आगे बढ़ाया गया। मतलब आगे बढ़ाने का मतलब उसमें जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कराना हो या फिर जितनी भी चीज़ें वहाँ की, अब राजा हैं तो उनके पास अब पैसा रुपया पावर सब कुछ है, तो सारी झोंक के उन्होंने उसको डेवलप कराया था। एक अच्छा उन्होंने उसको यूनिवर्सिटी का रूप दिया था। तो नालंदा यूनिवर्सिटी इनके टाइम पर कह सकते हैं टॉप पर थी। ये बात हुई अपनी pala empire की। अब थोड़ा सा एकमात्र चीज़ अपनी एंशिएंट में बची है वो है सदर्न रीजन के जो किंगडम्स थे। अब सदर्न रीजन के किंगडम्स में बहुत ज़्यादा अपने को नहीं पढ़ना होता है, यहाँ पे अपन बहुत ज़्यादा सिलेक्टिव हो जाएंगे इनफैक्ट, क्योंकि एक तो वहाँ पे नाम थोड़े से बहुत अनफेमिलियर अपने को रहेंगे, प्लस किताबों में उनके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल्स दिया नहीं हुआ है और इंडिविजुअल डायनेस्टीज के पीछे हम उसमें पढ़ना भी नहीं चाहते, क्योंकि सिंपल सिंपल फाउंडर पूछ लेते हैं, क्या उन्होंने एक आर्टिस्टिक वर्क किया था वो पूछ लेते हैं, और कहाँ के थे, उनका जो बेस था वो कहाँ पर था ना, उनका जो कैपिटल थी वो कहाँ पर थी। बस ऐसे ऐसे सवाल इस पे अपने आते हैं, अपने को भी उसी को टारगेट करना है। तो सदर्न किंगडम में अगर बात करें तो पल्लवास थे, जो पल्लवास थे वो कांची बेस थे, मतलब ये उनका कैपिटल था। फिर चालुक्यास थे और पंड्यास थे। बहुत सारे हैं, राष्ट्रकूटास भी आएंगे, गुर्जर प्रतिहारा भी आएंगे, भोज वाले भी आएंगे, बहुत सारे हैं, पर वो सब छोटे छोटे हैं, तो बहुत ज़्यादा उनका कंट्रीब्यूशन है नहीं ना अपनी किताबों में बहुत ज़्यादा उसके बारे में कोई डिटेल लिखी हुई है। इसलिए मेन चीज़ों को फोकस करते चलेंगे जहां पर बेस सवाल दिखते रहते हैं और प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। तो साउथ की अगर बात करें तो पल्लवास, चालुक्यास और पंड्यास जो थे वो लोग वहां पे पावरफुल इमर्ज हुए थे। ऊपर जो पुलकेशिन की हमने बात करी थी वो इस चालुक्य किंगडम के या इस डायनेस्टी को बिलोंग करते थे।
Pallavas ruled over the southern Andhra and northern Tamil Nadu. तो साउथ के तीन हिस्से वहां पे बन गए थे। तो जो पल्लवास थे वो आंध्रा के सदर्न पार्ट और तमिलनाडु के नॉर्दर्न पार्ट में थे। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कहाँ पे थे, एक मोटा मोटा आइडिया अपने को लगना चाहिए कि हाँ करीब करीब आंध्रा और तमिलनाडु के आसपास वो थे। और कांची जो था वो उनकी कैपिटल थी। तो पल्लवास की जो कैपिटल है वो कांची है। आज के ज़माने में कांचीपुरम है तो माना जाता है कि वही रीजन था उनका। और बहुत सारे इन लोगों ने टेम्पल्स वगैरह बहुत बनाए थे। साउथ में टेम्पल्स का बहुत क्रेज था, तो जो भी राजा होता था अगर उसको अपनी प्रजा का कॉन्फिडेंस चाहिए तो वो मंदिर वंदिर खूब बनाता था। तो ये उस इसलिए साउथ में बहुत सारे मंदिर और बहुत सारी चीज़ें मिलती भी है वहाँ पे। फिर चालुक्यास की बात करें तो वतापी के आसपास जो है इनका आ, कह सकते हैं कि बेस था या फिर इनका कैपिटल था। पुलकेशिन, उन्होंने ये डायनेस्टी स्टार्ट करी थी चालुक्य की, और Pulakeshin two was the greatest ruler ना। ग्रेटेस्ट क्यों? क्योंकि यही थे पुलकेशिन टू जिन्होंने हर्षवर्धन को हराया था जब वो अपने डेक्कन में कॉन्क्वेस्ट पर निकले थे। पुलकेशिन टू चालुक्य डायनेस्टी के थे। ये एक अपने लिए इंपॉर्टेंट डेटा बन गया। नेक्स्ट अगर इसमें बात करें तो चोलास, थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि तीन चार चीज़ें इनसे रिलेटेड हैं जो कि लगातार पहले दिख चुकी हैं। तो सबसे पहले अगर इसमें बात करें इनके फाउंडर, फाउंडर जो थे वो थे विजयलया, और जो कैपिटल थी चोलास की वो थी तंजावुर में। दूसरा इसके जो एक इंपॉर्टेंट राजा थे वो थे राजा राजा वन, यही उनका नाम है राजा राजा वन। उन्होंने नेवल एक्सपेडिशन किया था श्रीलंका के खिलाफ। अब नेवल एक्सपेडिशन आप देखोगे अभी तक कहीं ज़्यादा हमको देखने को मिला नहीं था, ज़्यादातर जो है वो ज़मीन पर लड़ाइयाँ हो रही थी। इन्होंने श्रीलंका तक को <laughs> बिल्कुल अटैक करना शुरू कर दिया था। तो इतना उस समय जो है अपनी किंगडम को स्प्रेड करने का क्रेज रहता था। इन्होंने राजा राजेश्वरी या फिर उसे बृहदेश्वर या शिवा टेम्पल है तंजावुर में, वो बनाया था। बहुत फेमस टेम्पल है और अच्छा टेम्पल है और ये बहुत फेमस है। फेमस होने के कारण ये अपने लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो राजा राजा वन ने जो अपना शिवा टेम्पल है तंजावुर में, बृहदेश्वर के नाम से जाना जाता है उसे, वो बनाया था। तो एक इंपॉर्टेंट अचीवमेंट हो गया उनके टाइम का। फिर राजेंद्र वन जो थे उन्होंने पूरी श्रीलंका को लगभग जीत लिया था और एक टाइटल उन्होंने भी अपने लिए ले लिया, गंगा काई गंगाई कोंडा। तो साउथ के हिसाब से कुछ होगा मीनिंग, अपने को तो नहीं पता। तो गंगाई कोंडा उन्होंने अपने लिए टाइटल ले लिया था। फिर जो अपना नटराज, नटराज की जो मूर्ति होती है ना, लगभग सभी ने देखी होगी, वो जो है इस चोला पीरियड के आसपास बनी थी। तो जो आर्टिस्टिक वर्क के नाम पे ये अपने लिए इंपॉर्टेंट होता है कि जो नटराज नटराज की जो अपनी मूर्ति होती है वो उसका जो भी अपना डिज़ाइन है वो चोला पीरियड के आसपास बना हुआ था। और तंजावुर में जो शिव टेम्पल है वो चोला पीरियड में बना था, राजा राजा वन ने उसको बनाया था।
ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है अपनी सदर्न डायनेस्टी से। इसके अलावा एक चीज़ अपना बचता है संगम लिटरेचर। तो संगम लिटरेचर में बहुत ज़्यादा उसमें कुछ पढ़ने का है नहीं, यही सारे लोग थे पल्लवा, चालुक्यास, चोला जो उसको जो है सपोर्ट करते थे उस समय के। संगम लिटरेचर बेसिकली क्या है, वहाँ की जो हाइम्स और पोएम्स थी सदर्न, उसका कंपाइलेशन। जैसे अपना बुद्धिस्ट काउंसिल में कंपाइलेशन होता था, जैन काउंसिल में कंपाइलेशन हुआ था, वैसे ही सदर्न रीजन में जो कंपाइलेशन था उसको अपना संगम लिटरेचर बोला जाता है। अब इसके बेस के सवाल देख लेते हैं जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। तो बहुत सारे सवाल आपको मिलेंगे जो मैंने अभी तक बताया था, उसमें से एक दो हो सकते हैं जो कि उसके ना हो तो उसका अपने को थ्योरी पता चल जाएगी। The university which became famous post Gupta era was, कौन सी थी इसमें? पोस्ट गुप्ता एरा, तो उस समय कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय जो था उसकी स्थापना कर दी थी, तो ये अपने लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है। Next, Banabhatta was court poet of which emperor? Ajit और नेहा आपके माइक ऑफ है। हाँ जी, हाँ एक मिनट, नेहा ऑन कर ले। नेहा आपको भी आंसर देने, मैं अभी क्लास के बाद देख लेता हूँ मैसेज। हाँ चलो, ये हो गया अपना हर्षवर्धन। नेक्स्ट, इंडियन नेपोलियन किसे बोला जाता है? Samudragupta, correct. Next, who was the first Gupta ruler? Gupta empire की स्थापना किसने की थी ना? फाउंडर थे Srigupta, correct, option number A. Allahabad pillar inscription जो है उसमें किसकी अचीवमेंट बताई गई थी? समुद्रगुप्त की। और समुद्रगुप्त के जो कोर्ट पोएट थे वो कौन थे? Harisena, correct. Next, during which Gupta kings reign Chinese traveller Fahien किसके टाइम पर आए थे? हाँ, चंद्रगुप्त टू के टाइम पर आए थे Fahien, correct. Next, poet Kalidasa lived in the court of, जो नवरत्न की बात हुई थी ना उसमें ये कालिदास भी थे, तो इसलिए वो मैंने आपको होमवर्क दिया था कि उसमें बहुत और भी लोग दिखेंगे उसमें, इंपॉर्टेंट है। तो कालिदास कोर्ट उस समय चंद्रगुप्त टू के टाइम पर थे और ये नवरत्न में से एक माने जाते थे।
Next, Chinese pilgrim who visited India during Harshvardhan period, Hiuen Tsang, correct. Fahien तो आए थे चंद्रगुप्त टू के टाइम पर। फिर the Gupta king who assumed the title of Vikramaditya, Vikramaditya का टाइटल लिया था सारे गुप्ता के, ये लिया था चंद्रगुप्त ने, चंद्रगुप्त टू ने लिया था विक्रमादित्य का टाइटल। फिर a great astronomer and mathematician during the Gupta period, zero की खोज करी थी, पाई की वैल्यू निकाली थी, आर्यभट्ट। आर्यभट्ट गुप्ता पीरियड में जो कंटेम्प्रेरी थे वो आर्यभट्ट थे। एक जो वहरामी, वराह मीरा है ना, ये भी इम्पोर्टेंट व्यक्ति हैं, ये भी उस समय के एस्ट्रोनॉमिस्ट थे, मतलब पूरा जब ग्रहों का सारी चीज़ें इन्होंने भी निकाली, तो ये भी एक इम्पोर्टेंट व्यक्ति हैं। ये भी नवरत्न में से थे, तो जब वो नवरत्न देखोगे तो उसमें ये लोग आपको दिखेंगे। हुंस को किसने रोका था इन्वेजन? गुप्ता, कौन से गुप्ता किंग ने हुंस का इन्वेजन रोका था? स्कंदगुप्त ने। हाँ, उसी, हाँ स्कंद, करेक्ट, स्कंदगुप्त ने रोका था। सिल्वर कॉइन किसके टाइम पे इशू हुए थे? आ, किसके टाइम पे, क्या उन्होंने पूछा कि आ, क्या बोला जाता था उसको? करेक्ट, स्टार्टिंग मैंने आपको बताया था कि उसके टाइम से आज भी बोला जाता है, तो अपना जो रुपया है वो यहाँ से निकल के आया है, तो उस समय रुपयक बोलते थे। आई थिंक सिल्वर को उस समय सिल्वर से रिलेटेड वो कुछ था, क्योंकि उन्होंने सिल्वर कॉइन इशू किए थे और सिल्वर को कुछ ऐसे ही रुपया या ऐसा करके कुछ उस, उस नाम से जाना जाता था, तो उसी से करेंसी का नाम उन्होंने अपना डाला था और उसी से मिलती जुलती नाम आज भी अपना चलता है। इंट्रोडक्टरी कैपिटल कौन सा था हर्ष का? हर्ष मतलब अपने हर्षवर्धन। इंट्रोडक्टरी कैपिटल का मतलब होता है कि पहले कौन सा था, कन्नौज तो उन्होंने बाद में शिफ्ट किया था। थानेश्वर, थानेश्वर, थानेश्वर था ना, पुष्य, इनके जो पिताजी थे उन्होंने थानेश्वर में अपना कैपिटल बनाया था, बाद में हर्षवर्धन ने उसको कन्नौज में शिफ्ट किया था। The first Indian ruler who established the supremacy of Indian Navy, एक ही ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में अपने को पता है जो नेवी लेके निकला था, राजा राजा वन, फर्स्ट वाला, करेक्ट है ना, ये अपने चोला किंगडम का था ये राजा राजा वन, श्रीलंका को भी लूटने पहुँच गए थे। नेक्स्ट, पल्लवास की कैपिटल, पल्लवास की कैपिटल कांची पल्लवास की कैपिटल थी, वत, वतापी थी चालुक्यास की। हर्षवर्धन वॉज डिफीटेड बाय, एक ही व्यक्ति जिसने हर्षवर्धन को हराया था, पुलकेशिन टू है ना, चालुक्य चालुक्य किंगडम का रूलर था ये पुलकेशिन टू। इसी ने जब हर्षवर्धन अपना डेक्कन में अपना कॉन्क्वेस्ट लेके जा रहा था तो इसने होने नहीं दिया, इसने उसको हरा दिया। Sangam age is associated with the history of, किस रीजन की हिस्ट्री से रिलेटेड है ये? स्ट्रेट फॉरवर्ड ये तो तमिलनाडु है ना, सदर्न रीजन से रिलेटेड है अपना Sangam age. Most distinguished ruler of the Chalukyan dynasty Pulakeshin second, ये सबसे इंपॉर्टेंट थे। अब बहुत बड़ा अचीवमेंट ही था उस समय के हर्षवर्धन को हरा देना, तो इसलिए ये खास हो गया उस समय। Which of the following was capital of Chola kings? Kanchi तो पल्लवास की थी, तंजौर, तंजौर थी चोलास की, वहीं पर उन्होंने शिव टेम्पल भी बनाया था। Which of the following Chola kings conquered Ceylon? Ceylon मतलब उस इस समय का श्रीलंका। राजा राजा वन था, नेवल एक्सपेडिशन लेके गया था बंदा, है ना। हाँ। Who was the first ruler of Pala dynasty? Founder है ना गोपाल, ये इनके फाउंडर भी थे पाला डायनेस्टी के। Harsha moved his capital from, अब तो ये बन जाएगा थानेश्वर में पहले था, उसको कन्नौज में लेके वो गए थे, correct. Where is the Brihadeshwara temple built during the Chola period located? Thanjavur, correct, option number C. Spelling अजीब अजीब हो जाती है, कई जगह तंजौर लिख देते हैं, कई जगह तंजावुर लिख देते हैं, तो इसी वजह से वो अलग अलग देखने को भी मिल रही है। और ये सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के हैं, तो मैंने अपने हिसाब से नहीं लिखी है, बिल्कुल ऐसा ऐसे लिखा हुआ आया था। तो जो अपन देख रहे हैं उससे रिलेटेड मैं आपको क्वेश्चंस दिखाता चल रहा हूँ कि यार देखो ये ये चीज़ें आ रही हैं, इसलिए अपन वो वो चीज़ें पढ़ रहे हैं।